भारत ने साल 2023 का किया है शानदार आगाज, जहां न्यूजीलैंड और श्रीलंका की चुनौतियों को तो किया है पार, लेकिन अब एक नई सीरीज का मंच है सजने को तैयार, क्योंकि विश्व क्रिकेट की सबसे बड़ी राइवलरी में एक नया पन्ना जुड़ने जा रहा है। जी हां दोस्तों, the ultimate Border Gavaskar trophy test series की घड़ी अब नजदीक आ चुकी है। टेस्ट सीरीज के लिए अब हफ्ते से भी कम समय बाकी रह गया है, जहां एक तरफ भारत अपना टाइटल डिफेंड करने के लिए जी जान लगाएगा, वहीं दूसरी तरफ अपने घर पर मिली करारी हार का बदला लेने के इरादे से ऑस्ट्रेलियंस भी पूरी तैयारी के साथ आएंगे। तो ऐसे क्या रहने वाला है पूरे टेस्ट सीरीज का कार्यक्रम, किस तरह नजर आ रही है दोनों टीमें, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। श्रीलंका और न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज जीतकर भारतीय टीम ने साल 2023 को अच्छे नोट पर शुरू किया है, लेकिन असली लड़ाई की घड़ी पास आ चुकी है। भारत अपने घर पर टेस्ट सीरीज में ऑस्ट्रेलिया की मेहमान नवाजी करने के लिए तैयार है, जहां इस सीरीज में भारत के लिए पाने और खोने के बहुत कुछ है। आपको बता दें, टीम इंडिया के लिए फिलहाल ICC world test championship final का क्वालिफिकेशन दांव पर लगा है। अगर भारत को डब्ल्यूटीसी फाइनल का टिकट हासिल करना है तो दुनिया की नंबर एक टेस्ट टीम ऑस्ट्रेलिया को एक बार फिर से अपने घर पर मात देना होगा। हालांकि अपने घर पर टीम इंडिया का रिकॉर्ड शानदार है, लेकिन डब्ल्यूटीसी टेबल में चोटी पर बैठी ऑस्ट्रेलिया के सामने काम आसान नहीं होगा। इधर चोटों ने ही टीम इंडिया की सिरदर्दी बढ़ा रखा है। जसप्रीत बुमराह से लेकर rishabh pant और श्रेयस अय्यर टेस्ट क्रिकेट के सभी स्टार परफॉर्मर के ना होने से भारतीय टीम को बड़ा झटका पहले ही लग चुका है। हालांकि स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने बीते दिन एनसीए में अपना फिटनेस टेस्ट पास कर लिया है और ये भारत के लिए एक राहत की खबर है। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलियंस इस बार खास तैयारी के साथ भारत पहुंचे हैं। कंगारुओं ने भारत आने से पहले सिडनी में दरारों से भरी विकेट पर स्पिन गेंदबाजों के सामने खासा अभ्यास किया है और जडेजा अश्विन की चुनौती से निपटने के लिए उन्होंने भी अपनी तैयारी पुख्ता की हुई है। गौरतलब है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आने वाले 9 फरवरी से ही बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की शुरुआत हो रही है। फिलहाल ये ट्रॉफी भारतीय टीम के पास है। भारत ने साल 2021 में ऑस्ट्रेलिया की धरती पर ऐतिहासिक टेस्ट सीरीज जीतकर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी पर अपना कब्जा जमाया था, लेकिन अब अपने घर पर भारत के सामने इस खिताब को बचाने की चुनौती होगी। हालांकि अपने घर पर किसी भी फॉर्मेट में टीम इंडिया को हराना आसान नहीं रहा है। घरेलू परिस्थितियों में भारतीय टीम का तोड़ निकाल पाना किसी भी विदेशी टीम के लिए टेढ़ी खीर साबित हुई है और खुद ऑस्ट्रेलिया भी ये बात भली भांति जानता है। उनके लिए भी भारत एक आखिरी फ्रंटियर की तरह है। भारत एक ऐसा किला है जिसे ऑस्ट्रेलिया बीते कई सालों से भेदने में नाकाम रहा है। हालांकि मौजूदा वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया पैट कमिंस की अगुवाई में काफी शानदार प्रदर्शन कर रही है।
जून में होने वाले वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भी कंगारुओं का खेलना लगभग पक्का है। ऐसे में भारतीय दौरे पर ऑस्ट्रेलिया काफी बड़ी चुनौती लेकर आएगी। आपको बता दें 9 फरवरी से 13 फरवरी के बीच चार मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला नागपुर के विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाएगा। इसके बाद दोनों टीमें 17 से 21 फरवरी के दरमियान राजधानी दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में एक दूसरे से भिड़ेंगी, जबकि 1 से 5 मार्च के बीच टेस्ट सीरीज का कारवां नॉर्थ की तरफ जाएगा, जहां धर्मशाला के खूबसूरत स्टेडियम में पहली बार कोई टेस्ट मैच खेला जाएगा। और फिर 9 मार्च से 13 मार्च के बीच अहमदाबाद के आइकॉनिक नरेंद्र मोदी स्टेडियम में टेस्ट सीरीज का आखिरी पड़ाव होगा। ऐसे में रोहित ब्रिगेड अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन के साथ ही ऑस्ट्रेलिया से लोहा लेते नजर आएगी। फिलहाल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे बड़ा सवाल ओपनिंग कॉम्बिनेशन को लेकर रहने वाली है। जिस शानदार फॉर्म में शुभमन गिल हैं, उन्हें प्लेइंग इलेवन से बाहर करना एक बड़ा रिस्क होगा। लेकिन भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा का खेलना पक्का है और वो ओपन करते हुए नजर आएंगे। लेकिन दूसरे ओपनर के लिए रेस गिल और केएल राहुल के बीच लगी हुई है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ केएल राहुल को टीम का उपकप्तान नियुक्त किया गया है। ऐसे में राहुल की जगह पर लगभग मोहर लग गई है। लेकिन कुछ खबरों के मुताबिक टीम मैनेजमेंट गिल को चोटिल श्रेयस अय्यर की जगह पर मिडिल ऑर्डर में आजमाने पर विचार कर रही है। इसके बाद मिस्टर डिपेंडेबल चेतेश्वर पुजारा और विराट कोहली मिडिल ऑर्डर में भारतीय टीम की रीढ़ की हड्डी होंगे। उधर rishabh pant के ना होने से टीम इंडिया को एक बड़ा झटका पहले ही लग चुका है। ऐसे में पंत की जगह के एस भरत या ईशान किशन को प्लेइंग इलेवन में शामिल किया जा सकता है। इसके बाद स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा के स्किल्स, kuldeep yadav की चाइनामैन गेंदबाजी भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ काफी घातक सिद्ध हो सकती है। वहीं मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी की जोड़ी तेज गेंदबाजी का जिम्मा संभालते नजर आएंगे, जबकि रविचंद्रन अश्विन की फिरकी कंगारू बल्लेबाजों के सामने एक मुश्किल चुनौती पेश करेगी। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया भी एक तगड़ी प्लेइंग इलेवन के साथ भारत का सामना करने उतरेगा। डेविड वार्नर और उस्मान ख्वाजा की जोड़ी उनके लिए ओपन करते हुए नजर आएगी। इसके बाद टेस्ट के महान बल्लेबाज स्टीव स्मिथ और शानदार फॉर्म में चल रहे लाबुसेन मिडिल ऑर्डर की भूमिका निभाएंगे, जबकि ट्रेविस हेड और विकेटकीपर एलेक्स कैरी भी एक अच्छे लय में चल रहे हैं, जबकि व्हाइट बॉल सीरीज में कैमरन ग्रीन ने भारत में अपनी उपयोगिता पहले ही साबित की हुई है। स्पिन डिपार्टमेंट में नाथन लायन और युवा उभरते हुए स्पिनर टॉड मर्फी मौजूद होंगे। वहीं ऑस्ट्रेलियाई कप्तान कमिंस और हेजलवुड पहले टेस्ट मैच में तेज गेंदबाजी का आक्रमण का नेतृत्व करेंगे। ऐसे में दोस्तों, इस पर आपका क्या मानना है? क्या भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया को अपने घर पर टेस्ट सीरीज में हराने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें।